कुछ भी शो करता है, कभी आपको 200 की रेंज शो करेगा, कभी आपको एकदम से 70 पे गिर जाएगा वो, तो इस पर आप भरोसे नहीं रह सकते बिल्कुल। इसका जो टर्निंग रेडियस है वो काफ़ी कम है और कई बार गाड़ी जब मैं टर्न करता हूँ तो हल्की सी लीन हो जाती है एक साइड पे। वो
Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए एक ऐसी बाइक पर Owners Experience लेकर आया हूँ ना जिसने बहुत कम टाइम में 160 सीसी के सेगमेंट में तबाही मचा दी है। मैं बात इसलिए कर रहा हूँ because आज हमारे साथ है ऑल new Pulsar N160। 2022 में ये गाड़ी इंडियन मार्केट में आई थी और जब से ये गाड़ी आई ना ज़्यादा कुछ मार्केटिंग हुई नहीं इस गाड़ी की, बट फिर भी आज आप देखोगे ना 160 सीसी के सेगमेंट में अपाचे एक्सट्रीम साथ ही में जितने कंपटीशन आ रहे हैं ना सबकी वाट लगा रखी है इस गाड़ी ने। तो जानेंगे कि यार ओनर की भी चॉइस क्यों बनी, ये गाड़ी क्यों ली। हालांकि दो महीने हो चुके हैं, E20 अपडेट वाला ये वेरिएंट है, क्या कुछ प्रोज एंड कॉन्स है, कैसा क्या राइडिंग कंफर्ट है, स्पेशली माइलेज क्या कुछ दे रही है, सारी बातें आज जानने वाले हैं। लुक्स चेकआउट कर लो। आप में से कोई Pulsar N160 ओन करता हो तो यार एक बार कॉमेंट करके जरूर जाना। सो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, ओनर को बुलाता हूँ जल्दी से और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो इस बाइक के ओनर हबीब हमारे साथ ज्वाइन हो चुके हैं। कैसे हो भाई?
बढ़िया भाई।
आज सारी बातें इनसे डिटेल में करने वाले हैं। भाई सबसे पहले तो ये बताना इसकी ऑन रोड प्राइस अपने को क्या पड़ी थी और कितनी क्या वेटिंग थी,
भाई ये गाड़ी मुझे पड़ी थी वन लाख सिक्सटी थाउजेंड की और टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में ली थी। दो महीने हो चुके हैं मुझे इस गाड़ी को ओन करे हुए, तो हो सकता है आप टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में लेने जाओ तो आपको ये थोड़ी महंगी पड़े, दो तीन हज़ार रुपये। और अवेलेबिलिटी की बात है तो ये गाड़ी मुझे शोरूम पे ही मिल गई थी।
और स्पेशली यही कलर चॉइस कैसे बना?
जैसे मेरे पापा बोलते हैं वाइट कलर कार्स में और ब्लैक कलर बाइक में बेस्ट रहता है, और दूसरे भी कलर देखे थे पर मुझे सबसे अपीलिंग जो कलर लगा वो यही कलर था, ब्लैक कलर।
अच्छा, साथ ही में वैसे बहुत सारे कस्टमर्स को पता नहीं रहता हेलमेट लेना चाहिए, तो हेलमेट लिया था कि नहीं इसके साथ?
हाँ, हेलमेट कंपनी एक्चुअली में दो हेलमेट ऑफर करता है आपको, तो आप जब भी गाड़ी लेने जाइए तो उनसे दो हेलमेट का बोलिए, एक एक नहीं टिका था।
अच्छा, ये ये चीज़ मुझे भी पता नहीं थी, तो दो हेलमेट मिलते हैं।
जी बिल्कुल।
अब सबसे मेन क्वेश्चन आता है यार भाई, इस सेगमेंट में बहुत सारा कंपटीशन है, इसी की फैमिली से एन एस वन सिक्सटी आ जाती है, साथ ही में एक्सट्रीम 160, अपाचे 160, इतने सारे ऑप्शंस थे और भी दूसरे सेगमेंट में भी बाइक्स आ जाती। तो ये गाड़ी लेने के पीछे क्या पूरी स्टोरी रही है डिटेल में व्यूअर्स को शेयर कर देना।
आ, मैं गया था गाड़ी लेना, अराउंड मेरा बजट था वन फिफ्टी टू वन सेवेंटी के आसपास। तो मैंने बहुत सारी गाड़ी देखी, जैसे रॉयल एनफील्ड के हंटर आती है, पर हंटर मुझे लुक वाइज इतनी कुछ खास जमी नहीं, एकदम स्टैंडर्ड सिंपल सा लुक था उसका। और मुझे गाड़ी चाहिए थी थोड़ी स्पोर्टीनेस में, और 160 हीरो की जो 160 आती है वो मुझे इसका लुक इतना खास जमा नहीं, तो मैं देखने भी नहीं गया शोरूम पे।
हम्म,
बचती फिर हमारे पास Apache 160 4v, उसका मैं जो चलाने में वो भी चलाई और ये भी चलाई, पर मुझे ये ज़्यादा बेटर लगी चलाने में। गया तो मैं से मैं यामा पे भी था एम टी देखने, पर मुझे बहुत ज़्यादा हाई प्राइस लगी वो गाड़ी।
अभी हम एम टी का लास्ट टाइम यहाँ पर कंपैरिजन करने भी आए थे, भाई को पर्सनली MT15 बहुत अच्छी लगती है।
हाँ भाई मैं तो फ़ैन हूँ एम टी का, पर बहुत महंगी है,
हाँ वो है, मतलब नहीं नहीं करके कितना साठ हज़ार रुपये का डिफरेंस होगा।
साठ आराम से साठ हज़ार का तो है।
मेन क्या चीज़ थी जिसने इस बाइक के लिए अट्रैक्ट कर लिया?
मेन तो ये बाइक तो पहली बात तो मार्केट में बिल्कुल नहीं आई है और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी हो बाकी बजाज की दूसरी जो pulsar है उनसे बेटर है, ऐसा मुझे पर्सनली लगता है।
हम्म।
ओवरऑल तो उस गाड़ी का जो पावर और माइलेज है वो परफेक्ट कॉम्बिनेशन है इन दो ही चीज़ का। ये भक्ति भी अच्छी है और उसके साथ माइलेज भी आपको अच्छा निकाल देगी आराम से।
चलो माइलेज की बात कर ही लिए तो city as well as highways पे कितना क्या माइलेज निकाल रही है बाइक?
सिटी में अराउंड ये 40 टू 45 का देती होगी माइलेज, वैसे तो कैलकुलेट नहीं करा मैं, पर फिर भी टेंटेटिव बताता हूँ।
हम्म।
और हाईवे पे आप जाओगे तो 55 तक तो आपको निकाल ही देगी गाड़ी आराम से।
हालांकि मैंने भी इस पर हाई स्पीड माइलेज टेस्ट करा है, 50 से 55 तो आपको ये बाइक आराम से देने वाली है, कोई भी उसमें इशू नहीं है। हालांकि गाड़ी अभी पूरी स्टॉक लग रही है, दो महीने हो गए पूरी सिंपल, मतलब मिरर्स भाई ने पूरे खुलवा लिए, बट अभी क्या कुछ मॉड्स प्लान करें?
मॉड्स तो वैसे मैं इसको गाड़ी को तो स्टॉक ही रखना चाहता हूँ, पर यहाँ पर जो गोल्डन कलर के स्टिकर्स टाइप कुछ आते हैं वो उस गाड़ी पे बहुत प्यारे लगते हैं, तो मैं सोच रहा हूँ वो लगवाना।
जब से भाई ने एमटी देखी है तो फोक्स भी उसी टाइप चाहिए,
हाँ, फोक्स थोड़े अब अपसाइड डाउन टाइप के।
अपसाइड डाउन वाला लुक्स चाहिए।
हाँ।
बाकी ओवरऑल अब बात करते हैं, हाईवे रन बहुत रहा होगा, वैसे तो व्यूअर्स को बता देते हैं कितनी चल गई है अभी इतने टाइम में। यहाँ पर आप देख सकते हो अराउंड 2500 किलोमीटर चल चुकी है, तो अच्छा खासा एक्सपीरियंस ले लिया है।
हम्म।
तो हाईवेज पे कैसा क्या कंफर्ट रहता है, अभी तक टॉप स्पीड कितनी ले गए हो?
जहाँ पर हाईवे की बात आती है, इसका जो वेट है वो सेगमेंट में सबसे ज़्यादा है, तो उसके कारण ये गाड़ी पूरी हाईवे पे स्टेबल रहती है। हाई स्पीड पे भी सौ के प्लस भी चलाता हूँ तो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ चलाता हूँ गाड़ी। ब्रेकिंग तो वैसे इसकी बढ़िया ही है, बेस्ट इन सेगमेंट इसमें ब्रेक्स आते हैं और डुअल चैनल एबीएस आता है इसमें, जिससे स्किड होने का कोई चांस नहीं रहता और आराम से गाड़ी स्टॉप हो जाती है हाई स्पीड पर भी, कभी स्टेबल रहती है बिल्कुल।
तो स्टेबल रहती है बढ़िया। अब जहाँ तक कंफर्ट की बात आती है, मम्मी को बिठा के ले जाते हो कहीं?
मम्मी तो आज तक इस गाड़ी पे नहीं बैठी, दूसरी गाड़ी है मम्मी उस पर जाती है, इस पर नहीं जाती।
तो बट फिर भी पीलियन के कंफर्ट के बारे में क्या कहना चाहोगे, बिकॉज सीट कंपटीटर के कंपैरिजन में जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी सॉफ्ट दी है।
हाँ। एमटी का आप देखते हैं तो उसकी जो सीट है, इसकी सीट इतनी कंफर्टेबल नहीं है, और बाकी दूसरी बाइक हो गई जैसे 160 हो गई अपाचे की, उससे ज़्यादा कंफर्टेबल सीट है इसकी पिलेन की भी। और
तो ओवरऑल तो यार लुक्स भी देख सकते हो कितने प्यारे लग रहे हैं। फ्रंट में भी आप देखोगे डीआरएल्स के कारण एक गजब का फ्रंट प्रोफाइल का इसका लुक मिलता है। वैसे तो देखो लुक्स तो काफ़ी बढ़िया है और ओवरऑल तो देखो बेसिक बातें तो सारी कर ही ली। बात आती है यहाँ पर नेगेटिव्स की। हर ओनर का अपना एक्सपीरियंस होता है। वैसे मैं इस गाड़ी के प्रोज एंड कॉन्स पर वीडियो बना चुका हूँ। एज अ ओनर दो महीने में ढाई हज़ार किलोमीटर चला दिए, क्या कुछ जेन्युइन कॉन्स लगे सारे डिटेल में शेयर करना।
अब मैं आपके साथ कुछ नेगेटिव शेयर करना चाहूँगा इस बाइक के। पहला तो ये है जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, है तो काफ़ी फ्यूचरिस्टिक, पर इसमें जो डी टू है, डिस्टेंस टू एम टी जो है, वो कुछ भी शो करता है। कभी आपको 200 की रेंज शो करेगा, कभी आपको एकदम से 70 पे गिर जाएगा वो, तो इस पर आप भरोसे नहीं रह सकते बिल्कुल भी।
इतना फ्लक्चुएट होता है ये।
हाँ बिल्कुल।
और कुछ नेगेटिव इसके बारे में?
दूसरा नेगेटिव ये है कि इसका जो टर्निंग रेडियस है वो काफ़ी कम है, और कई बार गाड़ी जब मैं टर्न करता हूँ तो हल्की सी लीन हो जाती है एक साइड पे। और
हाँ, पर्सनली टर्निंग रेडियस तो मुझे भी कम लगा। ऐसे रोड्स पे भी यू टर्न लेना है तो थोड़ा इशू आता है।
बाकी कुछ नेगेटिव इस बाइक के बारे में?
बाकी एक नेगेटिव ये है कि इस गाड़ी में सिक्स्थ गियर की कमी लगती है, क्योंकि जिस हिसाब से इस गाड़ी की पावर है उस एक सिक्स्थ गियर तो देना ही चाहिए था कंपनी को, क्योंकि आप इस गाड़ी पे इतनी पावर है कि फिफ्थ गियर में भी आप आराम से ओवरटेक कर सकते हो, और अगर सिक्स गियर देते हो तो हाई स्पीड ही बढ़ जाती है इसकी।
हाँ वैसे MT15 में भी दिया है तो इसमें दे देते तो ज़्यादा बेटर रहता।
हाँ।
हालांकि पाँच गियर में भी ये गाड़ी कभी भी आपको अंडर पावर नहीं लगने वाली है। ओवरऑल बाकी कोई इशू नहीं है बाइक में?
नहीं, बाकी तो गाड़ी बढ़िया है।
अब दो महीने हो चुके हैं, ढाई हज़ार किलोमीटर चला लिए। एक जेन्युइन एक्सपीरियंस बताना, मतलब घर वाले पापा भी चलाते हैं, भैया भी चलाते हैं, तो ओवरऑल क्या कंक्लूजन रहेगा, व्यूअर्स को सजेस्ट करोगे?
आ, अगर आपका बजट वन लाख फिफ्टी सिक्सटी के आसपास है तो आप इस गाड़ी पे बिल्कुल जा सकते हो। आपको एक पावर के साथ माइलेज का परफेक्ट कॉम्बिनेशन मिलेगा। उसके बाद आपको एक किलर लुक्स मिलती है गाड़ी की, और ड्यूअल चैनल एबीएस मिलता है। सेफ्टी अगर आपकी प्रायोरिटी है तो इस बजट में, इस सेगमेंट में इतनी कीमत में कोई भी दूसरी कंपनी ये चीज़ नहीं देती है ड्यूअल चैनल एबीएस।
और स्पेशली माइलेज।
हाँ, स्पेशली माइलेज तो उसका बहुत प्यारा है, मुझे तो अभी तक कोई दिक्कत नहीं आई।
ऑल राइट गाइज, यही थी आज की owners experience video. Thank you भाई अपना एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए।
Welcome भाई।
लास्ट टाइम भी हम आए थे, वीडियो शूट करी थी, बट वीडियो के ऑडियो में थोड़ा इशू हो गया था, तो अभी पंद्रह बीस दिन बाद फिर से आपके लिए वीडियो लेकर आए। कैसी लगी ये Owners Experience वीडियो एक बार कमेंट में जरूर बताना। N160 owners एक बार कमेंट करके जरूर जाना। सो मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग कंटेंट के साथ।